सभी को नमस्कार। आज दिनांक 2 दिसंबर का पंचांग इस प्रकार है। दिनांक 2 दिसंबर 2023, दिन शनिवार, विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत ऋतु, मास मार्गशीर्ष, गुजरात एवं महाराष्ट्र अनुसार कार्तिक। पक्ष कृष्ण है। तिथि पंचमी शाम पाँच बज के चौदह मिनट तक, तत्पश्चात षष्ठी। नक्षत्र पुष्य शाम छः बज के चौवन मिनट तक, तत्पश्चात अश्लेषा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। योग ब्रह्मरात्रि आठ बज के उन्नीस मिनट तक, तत्पश्चात इंद्र। राहु काल नौ बज के सत्रह मिनट से लेकर के दस बज के छत्तीस मिनट तक है। suryoday छः बज के अड़तीस मिनट, सूर्यास्त सत्रह बज के तेरह मिनट मतलब पाँच बज के तेरह मिनट में। दिशाशूल पूर्व दिशा में आज नहीं यात्रा करनी चाहिए। व्रत पर्व विवरण विशेष पंचमी को बेल खाने से कलंक लगता है। ब्रह्मवैवर्त पुराण ब्रह्मखंड सत्ताईस दशमलव उनतीस से चौंतीस। ब्रह्म पुराण के एक सौ अठारहवें अध्याय में शनिदेव कहते हैं, मेरे दिन अर्थात शनिवार को जो मनुष्य नियमित रूप से पीपल के वृक्ष का स्पर्श करेंगे उनके सब कार्य सिद्ध होंगे तथा मुझसे उनको कोई पीड़ा नहीं होगी। जो शनिवार को प्रातःकाल उठकर पीपल के वृक्ष का स्पर्श करेंगे उन्हें ग्रहजन्य पीड़ा नहीं होगी। ब्रह्मपुराण। शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष का दोनों हाथों से स्पर्श करते हुए ओम नमः शिवाय का 108 बार जप करने से दुख, कठिनाई एवं ग्रह दोषों का प्रभाव शांत हो जाता है। ब्रह्मपुराण। हर शनिवार को पीपल की जड़ में जल चढ़ाने और दीपक जलाने से अनेक प्रकार के कष्टों का निवारण होता है। पद्म पुराण। भैरव अष्टमी पाँच दिसंबर मंगलवार को भैरव अष्टमी पर्व है। यह दिन भगवान भैरव और उनके सभी रूपों को समर्पित होता है। भगवान भैरव को भगवान शिव का ही एक रूप माना जाता है। इनकी पूजा अर्चना करने का विशेष महत्व माना जाता है। भगवान भैरव को कई रूपों में पूजा जाता है। भगवान भैरव के मुख्य आठ रूप माने जाते हैं। उन रूपों की पूजा करने से भगवान अपने सभी भक्तों की रक्षा करते हैं और उन्हें अलग-अलग फल प्रदान करते हैं। भगवान भैरव के आठ रूप जाने कौन सी मनोकामना के लिए किसकी पूजा करनी चाहिए। कपाल भैरव, इस रूप में भगवान का शरीर चमकीला है, उनकी सवारी हाथी है। कपाल भैरव एक हाथ में त्रिशूल, दूसरे में तलवार, तीसरे में शस्त्र और चौथे में पात्र पकड़े हैं। भैरव के इन रूप की पूजा अर्चना करने से कानूनी कार्रवाइयाँ बंद हो जाती हैं, अटके हुए कार्य पूरे होते हैं।
क्रोध भैरव। क्रोध भैरव गहरे नीले रंग के शरीर वाले हैं और उनकी तीन आंखें हैं। भगवान के इस रूप का वाहन गरुड़ है और ये दक्षिण पश्चिम दिशा के स्वामी माने जाते हैं। क्रोध भैरव की पूजा अर्चना करने से सभी परेशानियों और बुरे वक्त से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। असितांग भैरव। असितांग भैरव ने गले में सफ़ेद कपालों की माला पहन रखी है और हाथ में भी एक कपाल धारण किए हैं। तीन आंखों वाले असितांग भैरव की सवारी हंस है। भगवान भैरव के इस रूप की पूजा अर्चना करने से मनुष्य में कलात्मक क्षमताएं बढ़ती हैं। चंद भैरव। इस रूप में भगवान की तीन आंखें हैं और सवारी मोर है। चंद भैरव एक हाथ में तलवार, दूसरे में पात्र, तीसरे में तीर और चौथे हाथ में धनुष लिए हुए हैं। चंद भैरव की पूजा करने से शत्रुओं को, शत्रुओं पर विजय मिलता है और हर बुरी परिस्थिति से लड़ने की क्षमता आती है। गुरु भैरव। गुरु भैरव हाथ में कपाल, कुल्हाड़ी और तलवार पकड़े हुए हैं। यह भगवान का नग्न रूप है और उनकी सवारी बैल है। गुरु भैरव के शरीर पर सांप लिपटा हुआ है। गुरु भैरव की पूजा करने से अच्छी विद्या और ज्ञान की प्राप्ति होती है। संहार भैरव। संहार भैरव नग्न रूप में हैं और उनके सिर पर कपाल स्थापित है। इनकी तीन आंखें हैं और वाहन कुत्ता है। संहार भैरव की आठ भुजाएं हैं और शरीर पर सांप लिपटा हुआ है। इसकी पूजा करने से मनुष्य के सभी पाप खत्म हो जाते हैं। उन्मत्त भैरव। उन्मत्त भैरव शांत स्वभाव का प्रतीक है। इनकी पूजा अर्चना करने से मनुष्य की सारी नकारात्मकता और बुराइयां खत्म हो जाती हैं। भैरव के इस रूप का स्वरूप भी शांत और सुखद है। उन्मत्त भैरव के शरीर का रंग हल्का पीला है और उनका वाहन घोड़ा है। भीषण भैरव। भीषण भैरव की पूजा अर्चना करने से बुरी आत्माओं और भूतों से छुटकारा मिलता है। भीषण भैरव अपने एक हाथ में कमल, दूसरे में त्रिशूल, तीसरे हाथ में तलवार और चौथे में एक पात्र पकड़े हुए हैं। भीषण भैरव का वाहन शेर है। धन्यवाद। अगर आप नित्य ऐसे ही Panchang के बारे में जानना चाहते हैं तो कृपया इस channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें अगर किसी तरह की आपकी क्वेरी है तो। धन्यवाद।